सैमसंग गैलेक्सी S8 आटो कॉल रेकॉर्डिंग नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कैसे आप जो है अपने डिवाइस में आटो कॉल रेकॉर्डिंग नोट वर्किंग प्रॉब्लम सॉल्फ के सिकर सकती है ठीक है अगर दोस्तों आटो कॉल रेकॉर्डिंग काम नहीं कर रहा है आप यहाँ पर दोस्तों रेकोर्ट सेटिंग क्या हुआ है फिराव काम नहीं करें तो उसका अब आलग सवलिशन होगा अगर आप को सेटिंग सही तरह किसी करना नहीं आते उसका भी सवलिशन आपको इसी वीडियो के अंदर पर मिल जाएगा ठीक है तो ओटो कॉल रेकोर्डिंग के रिलेटेट में जो आपको प्रॉब्लेम हो रहा है आज के इस वीडियो के साथ ही आपका जो प्रॉब्लम में वह भी सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो उसके लिए दोस्तों आपको स्क्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पेसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तो वीडियो शुור करते हैं कि तो दौस्तों यहां पे आपको सबसे पहले to करना किया है अगर आप को प्रॉब्लमा रहा है तो आप एक बार डोस अपने डिवाइस को डिवाइस को रिश्टार्ट करके देखें डिवाइस रिश्टार्ट करने के दुनने की कोशिच कीजिए ठीक है phone service तो यहाँ पे phone option है तो इसमें आपको click करके जाना है एंडेंट आप जो है दोस्तों यहाँ पे जाए storage में clear data पर click करके ok कर देना और इसका data को clear कर दीजिए जैसे data clear होगा आप बेक करें बेक करने के बाद दोस्तों आप अपने call setting को open कीजिए three dots में click करके आप call setting पर जा सकते हैं and then दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा कुछ इस प्रकर का interface ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना होगा आप record कोल के अंदर पर जाए यहाँ पर रेकॉर्ट कोल्स ठीक है auto record कोल्स तो यह option आप इनेबल कर दीजिए तो यह option को इनेबल जिससे आप करोगे तो आपका auto call recording ओन हो जाएगा तो एक बार आप दोस्तों स्क्रॉल डाउन करें reset के option पर जाये reset all settings पर क्लिक करके सारे settings को यहाँ पर reset कर दीजिए mobile pattern password जो भी है उसको भर दीजिए और सारे settings को एक बार reset करके दुबारा से try करके दीखी ठीक है अगर इससे काम बन जाते यह problem solve हो जाता है तो अच्छी बाद है फिर भी दोस्तों मान लिजिए problem आपको आ रहा है ठीक है इतना solution किया फिर भी आपको problem आ रहा है तो फिर आप क्या कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आपको suggest करूंगा mobile software अपडेट करें ठीक है mobile software अपडेट करें लेटेस वर्जिन पर mobile software अपडेट करने के बाद दोस्तों इस तरह का जो problems रहते हैं completely fix हो जाते हैं ठीक है तो आपको mobile software भी अपडेट करना होगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप क्या कर सकते आप ठट पाटी application भी download कर सकते हैं जैसे कि call recording का यहाँ पे application नहीं होते ऐसा ठीक है तो पर दोस्तों आप यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते इंस्टॉल करके दोस्तों आप इसको जो है यहाँ पर यूज कर सकते बहुत आसाने दोस्तों और अच्छी तरह के से भी काम करते हैं यह application तो आप इसको भी जो है यूज कर सकते हैं ठीक है तो इस तरह के से आप अपने problem को fix कर सेकते, उमेद करते दोस्तों वीडियो, आपको जो है पसने आवगा, thanks for watching.